कक्षा बारहवीं लेखा शास्त्र में हम लोग आज साझेदार का अवकाश ग्रहण के आखिरी भाग को देखेंगे, क्वेश्चन नंबर तैंतीस और चौंतीस को। तैंतीस में हम लोग देखेंगे कि पूंजी का समायोजन कैसे किया जाता है। प्रश्न में लिखा है कि ए बी सी तीन अनुपात दो अनुपात एक में साझेदार हैं। बी फर्म से अवकाश ग्रहण करता है। सारे समायोजन करने के बाद, इस चीज को ध्यान रखिए, सारे समायोजन करने के बाद ए और सी के पूंजी खातों में तीन लाख बीस हजार और एक लाख साठ हजार थे। यह निर्णय किया गया कि ए और सी नए लाभ विभाजन अनुपात में उनकी पूंजी को समायोजित किया जाएगा। नई पूंजी ज्ञात कीजिए और प्रविष्टियां कीजिए आवश्यक। तो इसको हम लोग देखेंगे। तो सबसे पहले ये जानिए कि ए, बी और सी तीन अनुपात दो अनुपात एक में साझेदार हैं, जैसा कि प्रश्न में लिखा है। अब जो बी है वो फर्म से अवकाश ग्रहण करता है, तो इसका हिस्सा जो है वो खत्म हो जाएगा और फर्म का नया अनुपात ए अनुपात सी तीन अनुपात एक होगा। इसको हम लोग तीन बटे चार और एक बटे चार भी लिख सकते हैं। अब उसके बाद प्रश्न में लिखा है कि सारे समायोजन करने के बाद जो ए और सी हैं उनकी पूंजी है तीन लाख बीस हजार और सी की है एक लाख साठ हजार। इसका अर्थ है कि नए फर्म की कुल पूंजी जो होगी वो चार लाख अस्सी हजार रुपया होगी। तो इसमें ए का हिस्सा कितना होना चाहिए, ए के भाग की पूंजी कितना होना चाहिए, जो कुल पूंजी है उसका तीन बटा चार होना चाहिए, क्योंकि ये नया अनुपात है। ए का जो हिस्सा है नई फर्म में ए का जो भाग है वो तीन बटा चार, तो पूंजी का भी तीन बटा चार ए के पास होना चाहिए। तो चार लाख अस्सी हजार का निकालेंगे तीन बटा चार, मतलब ए के पास होना चाहिए तीन लाख साठ हजार। लेकिन है उसके पास कितना, हमको प्रश्न में मिला हुआ है तीन लाख बीस हजार, होना चाहिए तीन लाख साठ हजार, लेकिन उसके पास है तीन लाख बीस हजार, मतलब चालीस हजार रुपया कम है, जिसको कि ए को लाना पड़ेगा कैश के रूप में। अब नए फर्म में ठीक इसी प्रकार से बी का पूंजी होना चाहिए, चूंकि बी का नया भाग एक बटा चार है, तो कुल पूंजी का एक बटा चार बी के पास होना चाहिए, अर्थात एक लाख बीस हजार। चार लाख अस्सी हजार का एक बटा चार करेंगे तो आएगा एक लाख बीस हजार। लेकिन बी के पास कितना है, हमको प्रश्न में मिला है समायोजन करने के बाद आ, कितना है, एक लाख साठ हजार है। इसके पास होना चाहिए एक लाख बीस हजार, लेकिन इसके पास है एक लाख साठ हजार, मतलब चालीस हजार ज़्यादा है, जिसको कि हम लोग को वापस करना पड़ेगा। तो वापस करने के लिए हमको पूंजी प्रविष्टि करना पड़ेगा और ए चूंकि पैसा लेके आएगा उसकी भी प्रविष्टि करेंगे। तो पहली प्रविष्टि करेंगे रोकड़ खाता विकलन चालीस हजार, ए के पूंजी खाता से चालीस हजार, ए द्वारा पूंजी की कमी की पूर्ति करने पर, ऐसा नरेशन हम लोग लिख देंगे।
और उसके बाद है सी का पूंजी खाता विकलन चालीस हज़ार, रोकड़ खाता से चालीस हज़ार, अर्थात इसको जो अतिरिक्त पूंजी थी वो हमने वापस कर दिया। तो इस प्रकार पूंजी का समायोजन किया जाता है। एक और सवाल हम लोग देखेंगे, question number thirty four, page number three twenty nine में लिखा हुआ है। आप लोग उसको पहले दो बार पढ़ लें, फिर इस वीडियो को देखें, तब ज़्यादा समझ में आएगा। और ये सबसे कठिन प्रश्न है, इसको समझना पड़ेगा। सबसे पहले हम लोग इजी पार्ट जो है, इसका सरल भाग है पुनर्मूल्यांकन खाता, उसको देखेंगे। इसको तो आप लोग शुरू से बनाते आए हैं, करीब पचास प्रश्न आप लोग बना चुके हैं, तो इसलिए मैं इसको ज़्यादा समझाने की ज़रूरत नहीं समझ रहा हूँ। तो यहाँ पर सीधा हम लोग समायोजन में देखते हैं, भूमि और भवन को दस प्रतिशत से बढ़ा दिए, डूबत ऋण आयोजन को आगे नहीं ले जाना है तो वो भी हमारा फायदा होगा, क्रेडिट में आएगा। और स्कंद को भी, स्टॉक को भी बीस परसेंट बढ़ाना है जो कि होगा छियानवे सौ। तो कुल हमको फायदा हो रहा है पुनर्मूल्यांकन से पच्चीस हजार छः सौ पचास। इसको जो तीनों साझेदार हैं और जिनका भाग है चार अनुपात तीन अनुपात दो, इसमें हम लोग इसको बांट देंगे। तो बांटने पर शिवम का हिस्सा होगा ग्यारह हजार चार सौ, शुभी का हिस्सा होगा आठ हजार पाँच सौ पचास और गोलू का होगा पाँच हजार सात सौ। तो इस प्रकार कुल पच्चीस हजार छः सौ पचास के लाभ को हमने चार अनुपात तीन अनुपात दो में बांट दिया। उसके बाद एक ख्याति का हम लोग को वर्किंग नोट्स बनाना पड़ता है, आप लोग जानते हैं, पहले भी कई बार कर चुके हैं। चूंकि शुभी जो है वो रिटायर हो रही है तो उसको उसके हिस्से की ख्याति देना पड़ता है और ख्याति इसको देंगे शेष बचे हुए साझेदार। प्रश्न में लिखा है फर्म की ख्याति है चौवन हजार और उसमें शुभी का हिस्सा है तीन बटे नौ अर्थात अट्ठारह हजार। अट्ठारह हजार को कौन देगा? लाभ प्राप्ति अनुपात में शुभम और गोलू देंगे, अर्थात दो अनुपात एक में। तो अठारह हजार को दो अनुपात एक में बांटेंगे तो शुभम देगा बारह हजार और गोलू देगा छः हजार। तो इसका इफेक्ट हम लोग पूंजी खाता में देखेंगे। जब हम लोग पूंजी खाता में आते हैं तो यहाँ पे हमको सबसे पहले शेष लाया गया, यह हमको चिट्ठे में मिलेगा एक लाख बीस हजार, नब्बे हजार और साठ हजार चिट्ठे में दायित्व की तरफ लिखा हुआ है, आप लोग देख सकते हैं। उसके बाद जो पुनर्मूल्यांकन खाता हम लोग बनाए थे और यहाँ पे हमको लाभ हुआ था पच्चीस हजार छः सौ पचास, तीनों साझेदारों को वितरित किए थे, इसको हम लोग यहाँ पर लिख देंगे। पुनर्मूल्यांकन खाता को शिवम ग्यारह हजार चार सौ, शुभी आठ हजार पाँच सौ पचास और गोलू पाँच हजार सात सौ।
उसके बाद तीसरा काम हमको करना है, ये जो ख्याति है, ख्याति की गणना किए थे शुभी के हिस्से का, उसको देंगे शुभम और गोलू। तो इसकी जो प्रविष्टि है वो दोनों तरफ होती है। शिवम देगा बारह हजार शुभी को, गोलू देगा छः हजार शुभी को। और इसी प्रकार से इनके खाते को डेबिट भी करेंगे हम लोग शुभी के पूंजी खाता से बारह हजार और छः हजार। उसके बाद क्या करेंगे, इतना करने के बाद जो शुभी का कुल भाग है एक लाख सोलह हजार पाँच सौ, वो उसके ऋण खाता में हम लोग डाल देंगे। चूंकि अभी यहाँ भुगतान के लिए कुछ नहीं कहा गया है, इसलिए उसके ऋण खाता में डाल के इसका काम खत्म हो जाएगा। अब हम लोग इसके असली भाग की ओर आते हैं, पूंजी का समायोजन। देखिए अभी ये इसको ध्यान में नहीं देना है आपको और न ही इसको ध्यान में देना है, बाकी चीज़ों को आप लोग को देखना है बस, यहाँ तक, यहाँ तक, यहाँ तक और ये दोनों आपको। तो अभी अब जो हम लोग की नई फर्म बनी है उसकी कुल पूंजी कैसे देखेंगे। शिवम का देखिए उसके क्रेडिट में है बारह हजार और ग्यारह हजार चार सौ और डेबिट में है सिर्फ बारह हजार, तो इसको माइनस कर देंगे। तो शिवम की नई पूंजी आ गई है एक लाख उन्नीस हजार चार सौ। नई पूंजी नहीं, इसको समायोजित पूंजी बोलेंगे। शुभी का हम लोग निकाल चुके हैं, इधर तो है नहीं कुछ उसका, पर इधर है एक लाख सोलह हजार पाँच सौ पचास। और गोलू का है साठ हजार, पाँच हजार सात सौ और उसके डेबिट में है छः हजार। तो इसका जो कुल पूंजी है समायोजित पूंजी उनसठ हजार सात सौ। और तीनों की पूंजी को अगर हम लोग जोड़ देंगे तो नई फर्म की कुल पूंजी हमको पता चल जाएगा, अर्थात दो लाख पंचानवे हजार छः सौ पचास रुपया होना चाहिए। अब इसमें जो नया साझेदारी बना है उसमें जो उनका अनुपात है वो है दो अनुपात एक। प्रश्न में लिखा हुआ है दो अनुपात एक है। तो अर्थात शिवम का हिस्सा है दो बटा तीन और गोलू का हिस्सा है एक बटा तीन। तो जो नई पूंजी है उसमें शिवम का कितना होगा दो बटा तीन, एक लाख संतानवे हजार एक सौ इतना होना चाहिए। और गोलू के हिस्से का पूंजी होना चाहिए अंठानवे हजार पाँच सौ पचास। ये दोनों को हम लोग यहाँ पर शेष ले गए वाले कॉलम में लिख देंगे एक लाख संतानवे हजार एक सौ और इसका अंठानवे हजार पाँच सौ पचास। अभी इसको आप लोग ध्यान नहीं दिए हैं ना, अभी तक हम लोग ये दोनों आइटम को छोड़ दिए हैं। अब इसके हम लोग डेबिट पक्ष को पूरा टोटल लगा लेंगे तो इसका आएगा दो लाख नौ हजार एक सौ और इसका आएगा एक लाख चार हजार पाँच सौ पचास। शुभी का तो हम लोग लोन खाता में डाल दिए हैं और ये ख़त्म हो गया है इसका।
उसके बाद इसी टोटल को हम लोग यहाँ पर भी लिख लेंगे और उसके बाद ये जो दोनों मदें हैं इसको जोड़ के इससे घटा देंगे तो इतना जो आएगा वो इसका रोकड़ की कमी होगा, पूंजी की कमी होगा। अर्थात शिवम को सतहत्तर हज़ार सात सौ रुपया लाना होगा और गोलू के में भी एक लाख चार हज़ार पाँच सौ पचास में से ये दोनों को जोड़ के घटा देंगे तो इसका जो लाना होगा इसको अड़तीस हज़ार आठ अड़तीस हज़ार आठ सौ पचास रुपया लाना होगा इसको। तो तब जाके इन लोग का खाता बराबर होगा। तो इस प्रकार से हम लोग पूंजी का समायोजन करते हैं। थोड़ा सा कठिन है, आप लोग को थोड़ा सा प्रैक्टिस करना पड़ेगा, तभी जाके ये सवालों को आप लोग बना सकते हैं। कम से कम तीन बार, चार बार। और जो उदाहरण के प्रश्न हैं उनको भी आप लोग विशेष ध्यान दे के बनाइए, चूँकि बने हुए हैं। और जो भी आप लोग को समझ में नहीं आता है, जब हमारी वेबएक्स क्लास होती है और इस प्रश्न को जब हम बनाते हैं तो आप लोग बिल्कुल आराम से एक एक चीज़ को और अच्छे से समझ सकते हैं और क्लियर कर सकते हैं।